एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टार बीएसपी में। कक्षा टेंथ का जो सेंटअप एग्जाम आपको 12 से 20 तक होने वाला है, तो उसका यहाँ पे क्वेश्चन आउट एक प्रकार से समझ लीजिए, यहाँ पे वीवीआई क्वेश्चन आपका कराया जा रहा है जो 100% लड़ेगा। और यहाँ पे आपको सारा चीज़ प्रोवाइड कराया जाएगा जो भी आपको सेंटअप एग्जाम में वहाँ पे चलेगा, वहाँ वो यहाँ पे सारा चीज़ आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो जो भी चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला है। फर्स्ट क्वेश्चन बोला है पेड़ पेड़ का कमरा किसकी रचना है। तो यहाँ पे आपको बताना है पेड़ का कमरा किसकी रचना है। तो यहाँ पे सिंपली इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विनोद कुमार शुक्ल की। चलते हैं हम लोग सेकेंड नंबर के क्वेश्चन पे। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन बोला है यहाँ पे B R Narayan, B R Narayan ने किसी कहानी का अनुवाद किया था। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन टाइप करने में थोड़ा सा मिस हो गया होगा। बी आर नारायण ने किस कहानी का अनुवाद किया था, तो ये होना चाहिए। तो उसके बाद देखिए इसका आंसर हो जाना, इसका आंसर हो जाएगा आपका बी दही वाली मंगम्मा। चलते हैं हम लोग थ्री नंबर का क्वेश्चन पे। थ्री नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला है। थ्री नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे है कवित्री अनामिका का जन्म हुआ, जन्म कब हुआ। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर आपको बताना है कमेंट में। और यहाँ पे देख लीजिए तीन का जो जो होगा वो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। चलते हम लोग फोर्थ नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। और यहाँ पे जितना भी आपको क्वेश्चन करवाया जा रहा है वो सारा आपको बोर्ड एग्जाम में और पूछ सकता है और आपका सेंटअप एग्जाम में भी पूछ सकता है। तो यहाँ पे देखिए फोर्थ नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, घनानंद की भाषा क्या है। घनानंद की भाषा क्या है, यहाँ पे ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रज भाषा। चलते हैं हम लोग फाइव नंबर के क्वेश्चन पे। फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। फाइव नंबर का क्वेश्चन, किसके अनुसार सेनो सेनो ने सिद्धांतों को भी बदल दिया था। तो किसके अनुसार सेनो ने सिद्धांतों को भी बदल दिया था, यह आपको बताना है। फोर्थ फोर ऑप्शन आपको दिया गया है। फाइव का जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बी खोखा के अनुसार। चलते हैं हम लोग सिक्स नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे, दारिस नामक सोने के सिक्के से भरा घड़ा किसे मिला था। तो आपको बताना है दारिस नामक सोने के सिक्के सिक्कों से भरा हुआ घड़ा किसे मिला था। तो यहाँ पे सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे सी वारेन वारेन हेस्टिंग्स। चलते हैं हम लोग सेवन नंबर के क्वेश्चन पे। सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। सेवन नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है, ढहते विश्वास किस भाषा से अनुदित है? तो यहाँ पे आपको फोर्थ ऑप्शन दिया गया है, इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उड़िया। चलते हैं हम लोग एट नंबर के क्वेश्चन पे। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग को मैं बता दूं कि यहाँ पे आपका डेली वाइज रेगुलर क्लास चलाया जाता है और आप लोग का डेली यहाँ पे लाइव यहाँ पे कराया जाता है। तो आप लोग इस चैनल से ज़रूर जुड़ें और इस चैनल को आप लोग दोस्तों के पास शेयर कर दें, सभी के पास आप अपने ग्रुप में शेयर कर दें और जिससे कि सारे स्टूडेंट का हेल्प हो सके। चलिए एट नंबर का क्वेश्चन पे देखिए क्या है। एट नंबर का क्वेश्चन है, दूर चट्टानों की गोद, दूर चट्टानों की ठंडी गोद में किस कवि की पंक्ति है? तो यहाँ पे आपको बताना है। एट नंबर का क्वेश्चन, यहाँ पे ऑप्शन जो होगा इसका डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रेनन नारिया रिल्के। चलते हैं हम लोग नाइन नंबर के क्वेश्चन पे। नाइन नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है। नाइन नंबर का क्वेश्चन है, जीवानंद दास की किस कविता को प्रबुद्ध आलोचकों द्वारा रविंद्रोत्तर युग की सर्वोत्तम सर्वोत्तम प्रेम कविता की संज्ञा दी गई है? तो यहाँ पे नाइन नंबर का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी, वर्णलता सेन। चलते हैं हम लोग टेन नंबर के क्वेश्चन पे। देखिए टेन नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है, आध्यात्मिक शिक्षा से गांधी जी का क्या अभिप्राय है? तो यहाँ पे आपको बताना है। टेन नंबर का ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, हृदय की शिक्षा। चलते हैं हम लोग इलेवन नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। इलेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, आविन्यो आविन्यो में उन्नीस दिनों के प्रवास के दौरान लेखक ने कितने गद्य की रचना की? यहाँ पे आपको बताना है कितने गद्य की रचना की है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सत्ताईस, सत्ताईस गद्य की रचना की थी। चलते हैं हम लोग ट्वेल्व नंबर के क्वेश्चन पे। ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन है, धरती कब तक घूमेगी किस भाषा से अनुदित है? तो यहाँ पे आपको बताना है। ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका सी, राजस्थानी। चलते हैं हम लोग तेरह नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तेरह नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या हुआ है, पापति को कौन सा रोग था? यहाँ पे आपको बताना है पापति को कौन सा रोग था, टिटनेस था या हैजा था या केमर था या मेनिनजाइटिस था। तो यहाँ पे आपको तेरह का बताना है। तेरह का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी, मेनिनजाइटिस।
चलते हैं हम लोग चौदह नंबर का क्वेश्चन पे। चौदह नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है। चौदह नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे, वीरेन डंगवाल को किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन दिया गया है, उसमें से आपको बताना है। चौदह का जो हो, हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, दुष्क में मुष्ठा। यहाँ पे ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं हम लोग पंद्रह नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है, प्रदेश प्रदेश की विद्या पढ़ने का क्या परिणाम हुआ? यहाँ पे आपको बताना है। ऑप्शन फोर आपको दिया गया है, इसका जो हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सबकी बुद्धि विदेश विदेशी हो गई। चलते हैं हम लोग सोलह नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। सोलह नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, नगर कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? नगर कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? तो यहाँ पे सोलह का हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी सुजाता। चलते हैं हम लोग सत्रह नंबर के क्वेश्चन पे। सत्रह नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। सत्रह नंबर का क्वेश्चन बोल रहा है, लेखक के अनुसार मनुष्य के नाखून किनके किसके जीवंत प्रतीक है? तो यहाँ पे आपको सत्रह का बताना है। सत्रह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, पासवी वृत्ति के। चलते हैं हम लोग अट्ठारह नंबर के क्वेश्चन पे। अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है। अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे, हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ था? ये आपका वीवीआई क्वेश्चन है, ये आपका बोर्ड एग्जाम में हर एक बार पूछा जाता है, तो आप लोग इसे याद कर लें। अट्ठारह का देखिए, अट्ठारह का ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ सात ईस्वी। चलते हैं हम लोग उन्नीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोलना है, रही राम किसकी रचना है? यहाँ पे आपको बताना है कि रही राम किसकी रचना है। उन्नीस, उन्नीस का हो जाएगा आपका बी, गुरु नानक। चलते हैं हम लोग बीस नंबर के क्वेश्चन पे। बीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। बीस नंबर का क्वेश्चन बोला है, लक्ष्मी के बड़े पुत्र का नाम, बड़े पुत्र का क्या नाम था? यहाँ आपको बी, बीस का, बीस का बताना आपको, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अच्युत। चलते हैं हम लोग इक्कीस नंबर का क्वेश्चन पे। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, एक वृक्ष की हत्या में कवि शहर को किससे बचाने की बात करता है? यहाँ पे इक्कीस का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, यहाँ पे नादिरों से। चलते हैं हम लोग बाईस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। बाईस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, गांधी जी का दक्षिण अफ्रीका प्रवास कब से कब तक था? तो यहाँ पे आपको बताना है बाईस, बाईस का आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर ए, चलते हैं हम लोग तेईस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तेईस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला है। तेईस नंबर का क्वेश्चन बोला है, जब जब पंडित बिरजू महाराज को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला तब उनकी उम्र क्या थी? यहाँ पे आपको बताना है, फोर्थ ऑप्शन दिया गया है सत्ताईस वर्ष, छब्बीस वर्ष, पच्चीस वर्ष, चौबीस वर्ष। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तेईस, तेईस का हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ पे सत्ताईस वर्ष। चलते हैं हम लोग चौबीस नंबर के क्वेश्चन पे। चौबीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। चौबीस नंबर का क्वेश्चन बोला है, कवि ने माली माली मालिनी किसे कहा है? यहाँ पे शंकर पार्वती को, गणेश लक्ष्मी को, कृष्ण राधा को, राम सीता को। तो यहाँ पे आपको बताना है चौबीस, चौबीस का हो जाएगा आपका correct answer C, Krishna Radha को। चलते हैं हम लोग पच्चीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन बोल रहा है, मंगू के अलावा उसकी माँ की कितनी संतानें थी? तो पच्चीस, पच्चीस का हो जाएगा बी आपका करेक्ट आंसर तीन। चलते हैं हम लोग छब्बीस नंबर के क्वेश्चन पे। छब्बीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, अज्ञेय का जन्म कब हुआ? अज्ञेय का जन्म आपको बताना है कब हुआ। छब्बीस, छब्बीस का हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर बी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी। चलते हैं हम लोग सत्ताईस नंबर के क्वेश्चन पे चले आते हैं हम लोग। सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, दिनकर की किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? यहाँ पे सत्ताईस, सत्ताईस का हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा उर्वशी। चलते हैं हम लोग अट्ठाईस का, अट्ठाईस का देखिए, नौबत खाने, नौबत खाने में इबादत साहित्य की कौन सी विधा है? यहाँ अट्ठाईस, अट्ठाईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, व्यक्ति चित्र का। चलते हैं हम लोग उनतीस नंबर के क्वेश्चन पे। उनतीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने की किस पीढ़ी के कलाकार हैं? यहाँ पे उनतीस, उनतीस का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा सातवीं पीढ़ी। चलते हैं हम लोग तीस नंबर के क्वेश्चन पे। तीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, सीता के बेटों ने सीता को कितने रुपये महा माहवारी खर्च देने का निर्णय लिया? यहाँ पे तीस, तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन दिया गया है पचास रुपये, पचहत्तर रुपये, एक सौ रुपये, साठ रुपये। यहाँ पे ऑप्शन ए पचास रुपये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं हम लोग इकतीस नंबर के क्वेश्चन पे। यहाँ पे टोटल मैं पचास, पचास क्वेश्चन कराने वाला हूँ, जो कि आपका सेंटअप एग्जाम में जरूर ही पूछा जाएगा। तो चैनल को आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इकतीस का जो यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पे उत्तर भारत से नागरी लिपि के लेख कब से मिल मिलने लगते हैं? यहाँ पे आपको बताना है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आठवीं सदी। चलते हैं हम लोग बत्तीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। बत्तीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला है, बहादुर को कितने रुपए की चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया था? तो यहाँ पे ऑप्शन ए आपका दस रुपये, ऑप्शन बी ग्यारह रुपये, ऑप्शन बी बारह रुपये, ऑप्शन ऑप्शन डी तेरह रुपये। यहाँ पे देखिए बत्तीस का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बत्तीस का हो जाएगा बी, ग्यारह रुपये का उसको चोरी का एग्जाम लगा था बहादुर को। चलते हैं हम लोग तैंतीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तैंतीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला है। तैंतीस का क्वेश्चन आप लोग, भारत माता कविता में भारत का कौन सा चित्र प्रस्तुत किया गया है? तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन दिया गया है, आपको करेक्ट आंसर बताना है कमेंट में। और देखिए तैंतीस का जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, यथार्थ। चलते हैं लोग चौंतीस नंबर के क्वेश्चन पे। चौंतीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, जातीय अस्मिता की दृष्टि से इतिहास का प्रभाव कैसा है? तो यहाँ पे आपको बताना है। चौंतीस चौंतीस का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, विचित्र और अविचित्र दोनों। चलते हैं हम लोग पैंतीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पैंतीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, आधुनिक सभ्य समाज श्रम विभाजन को आवश्यक क्यों मानता है? यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर बताना है। पैंतीस पैंतीस का ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कार्य कुशलता के लिए। छत्तीस का छत्तीस का देखिए, अब हम लोग छत्तीस के क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पे देखिए, श्रम विभाजन और जाति प्रथा पाठ बाबा साहब के किस भाषण का संपादित अंश है? यहाँ पे आपको बताना है छत्तीस छत्तीस का ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। चलते हैं हम लोग सैंतीस का सैंतीस का देखिए, सैंतीस का देखिए आपका करेक्ट आंसर क्या होगा। सैंतीस का, ऐसे ही लड़के आगे चलकर गुंडे चोर डाकू बनते हैं, यह पंक्ति कहानी के किस पात्र ने कही है? तो देखिए आपको फोर्थ ऑप्शन दिया गया है, सेन साहब की धर्मपत्नी गिरधर, सेन साहब सोफर। तो यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर बताना है। देखिए सैंतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी हो जाएगा, सेन साहब।
तो और मैं आपको बता दूं कि आपका डेली वाइज यहाँ पे जो लाइव क्लास चलेगा वो आप लोग प्लीज़ कमेंट में हमें बताएं कि कब रखा जाए उसको, टाइम टेबल जिस जिसके समय आप लोग जुड़ सकते हैं, और वहाँ पे आपका डेली वाइज आपका free of cost live class चलाया जाएगा। तो आप लोग कमेंट में आप लोग टाइप कर दीजिएगा कितना बजे आपका लाइव क्लास चल चलना चाहिए, और आप लोग किस किस स्ट्रीम से हैं वो आप अब हमें कमेंट में ज़रूर बता दें, और किस टॉपिक का अभी स्टार्ट करना चाहिए हमें वो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। चलिए अड़तीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। अड़तीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, किस किसके अध्ययन क्षेत्र में भारत के कारण नव जीवन का संचार हो चुका है। तो यहाँ पे अड़तीस का फोर्थ ऑप्शन दिया गया है, विवि विविध शास्त्र, नीति कथा, भाषा विज्ञान, देवत विज्ञान। इस चारों में से आपको बताना है। अड़तीस अड़तीस का हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर बी, नीति कथा। चलते हैं हम लोग उनचालीस नंबर के क्वेश्चन पे। उनचालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला है, सहजात वृत्तियाँ किसे कहते हैं? सहजात वृत्तियाँ किसे कहते हैं? उनचालीस उनचालीस का आपका हो जाएगा बी, अनजान स्मृतियों को। अब हम लोग चले आते हैं चालीस नंबर के क्वेश्चन पे। चालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला है। चालीस नंबर का क्वेश्चन कह रहा है नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें कहाँ से मिलते हैं? यहाँ पे देखिए चालीस चालीस का हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर सी, दक्षिण भारत। चलते हैं हम लोग इकतालीस नंबर के क्वेश्चन पे। इकतालीस नंबर के क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, वेतमा दान पात्र किस समय का है? वेतमा दान पात्र किस समय का है? इकतालीस इकतालीस का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन ए, यहाँ पे हजार बीस ईस्वी को यहाँ पे वेदांत वेतमा दानपत्र समय था। तो चलते हैं हम लोग बयालीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। बयालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, बहादुर लेखक के घर से अचानक क्यों चला गया? यहाँ पे आपको बताना है। ऑप्शन ए दूसरी नौकरी मिल जाने के कारण, ऑप्शन बी माँ की याद आने के कारण, ऑप्शन सी स्वयं के प्रति लेखक तथा उसके घर वालों के व्यवहार में आए परिवर्तन के कारण, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। यहाँ पे आपको बयालीस का आपको करेक्ट आंसर बताना है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, उनके व्यवहार में परिवर्तन आने के कारण। चलते हैं हम लोग तैंतालीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। तैंतालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान किस व्यवस्था किस व्यवस्था में संभव है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है फोर्थ, उसमें से आपको बताना है। तैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
समाजवादी व्यवस्था। चलते हैं हम लोग चौवालीस नंबर के क्वेश्चन पे। चौवालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला है, पंडित बिरजू महाराज का जन्म कब हुआ? ये आपका वीवीआई क्वेश्चन है। चौवालीस नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए, इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, सॉरी इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को आपको बिरजू पंडित बिरजू महाराज का जन्म हुआ था। पैंतालीस का पैंतालीस का देखिए, लॉ मादा मोजल द आवन्यो किनकी किसकी कृति है? तो यहाँ पे आपको बताना है पैंतालीस, पैंतालीस का ऑप्शन बी आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा, पिकासो। चलते हैं हम लोग छियालीस नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। ला शत्रुज का धार्मिक उपयोग कब से कब तक होता रहा? यहाँ पे आपको बताना है, फोर्थ ऑप्शन दिया गया है आपको। ऑप्शन ए ग्यारहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक, ऑप्शन बी बारहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक, ऑप्शन सी तेरहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक, ऑप्शन डी चौदहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक। यहाँ पे छियालीस, छियालीस का ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं हम लोग सैंतालीस नंबर के क्वेश्चन पे। सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, मछली कहानी में किस वर्ग का चित्रण है? यहाँ पे ए ऑप्शन ए उच्च उच्च वर्गीय परिवार, ऑप्शन बी निम्न वर्गीय परिवार, ऑप्शन सी निम्न मध्यम वर्गीय परिवार, ऑप्शन डी मध्यम मध्य वर्गीय परिवार। यहाँ पे सैंतालीस, सैंतालीस का ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, निम्न मध्य वर्गीय परिवार। चलते हैं हम लोग अड़तालीस नंबर के क्वेश्चन पे। अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, बिस्मिल्लाह खां के साथ किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा हुआ है? यहाँ पर आपको बताना है अड़तालीस, अड़तालीस का ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मुहर्रम। चलते हैं हम लोग उनचास नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। उनचास नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या बोला है, महात्मा गांधी के अनुसार उद-, उद्दत व बढ़िया शिक्षा क्या है? यहाँ पे देखिए उनचास नंबर के क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, अहिंसक प्रतिरोध। चलते हैं हम लोग पचास नंबर के क्वेश्चन पे। पचास नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है, यहाँ पे देखिए वाणी कब विष के समान हो जाता है? यहाँ पे आपको बताना है वाणी किसके वाणी कब विष के समान हो जाता है। यहाँ पे देखिए पचास का ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, राम नाम के बिना, राम नाम के बिना वाणी विष के समान हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही, और आप हमें कमेंट कर सकते हैं कि अगले किस टॉपिक पे वीडियो बनना चाहिए। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।